हमारे देश में Election कराने के लिए जिम्मेदार चुनाव आयोग के कमिश्नर की नियुक्ति पर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था, संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जो किसी ऐसे व्यक्ति की नियुक्ति को रोक सके जो मूर्ख या गुलाम हो और सत्ता के अंगूठे के नीचे यानी उसके अधीन हो। 16 जून उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर पेश किए गए आर्टिकल पर बहस के दौरान बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जो शंका जाहिर की थी, Modi सरकार ने करीब चौहत्तर साल बाद उसे सच साबित कर दिया है। मंगलवार को राज्यसभा से chief election commissioner and other election commissioners appointment condition of service and terms of office bill 2023 pass कर दिया गया है।
The bill as amended be passed. Those again, those in favor will please say aye. Those against will please say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. The bill as amended is passed.
इस बिल के पास होने के बाद विपक्ष तो यहां तक कह रहा है कि सरकार चाहे तो अमित मालवीय, संबित पात्रा, कंगना रनौत या फिर संघ में लाठियां चलाने वाले को भी चीफ Election कमिश्नर बना सकती है। कहने का मतलब यह है कि मामला काफी सीरियस है और हो सकता है कि अब से देश में Election के नाम पर बस तमाशा भर होने लगे, क्योंकि अगर गद्दी पर कोई ऐसा शख्स बैठा हो जो सत्ता का करीबी है तो फिर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो किसकी सेवा करेगा। इसलिए इस पूरे मामले को थोड़ा वक्त देकर समझ लेना चाहिए। देश के ऊपर अब कौन सा खतरा आने वाला है, इससे आपको भली भांति जान लेना चाहिए। आप ये भी समझिए कि इस बिल को लाने की जरूरत क्या पड़ी। दरअसल 2 मार्च 2023 को सुप्रीम कोर्ट के 5 जजों की संवैधानिक पीठ ने यह फैसला दिया था कि देश के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करने वाले पैनल में खुद देश के चीफ जस्टिस भी मौजूद रहेंगे। इस पैनल में प्रधानमंत्री के अलावा विपक्ष के नेता थे और चीफ जस्टिस मिलकर इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति करने वाले थे। लेकिन अब Modi सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को ही पलट दिया है और सदन में नया बिल पेश कर दिया जो राज्यसभा से पास हो गया। नए बिल में चीफ इलेक्शन, अ, जो कमिश्नर हैं और बाकी कमिश्नर हैं उनकी नियुक्ति करने वाले पैनल में खुद देश के प्रधानमंत्री होंगे यानी मोदी जी होंगे, कोई एक कैबिनेट मंत्री होगा और नेता विपक्ष भी इसमें शामिल होगा, यानी 3 लोगों का ये पैनल होगा। यही वो प्रावधान है जिसने विपक्ष की नींद उड़ा दी है। दरअसल इस पैनल में प्राइम मिनिस्टर के अलावा सरकार का ही दूसरा आदमी यानी कोई कैबिनेट मिनिस्टर होगा जो सरकार का ही आदमी होगा, यानी सरकार के पास कितने वोट होंगे? 2 वोट हो जाएंगे। और तीसरा वोट किसके पास होगा? तीसरा वोट होगा विपक्ष के नेता के पास। लेकिन अगर विपक्षी नेता किसी चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के खिलाफ भी वोट देता है, यानी जो नाम सरकार ने सुझाए वो उसके खिलाफ भी वोट देता है, तो प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट मिनिस्टर मिलकर उसके पक्ष में 2 वोट डाल देंगे और वो आदमी 2-1 के बहुमत से चुन लिया जाएगा। अब सवाल उठता है कि फिर विपक्ष के नेता के वोट की क्या कीमत रह जाएगी? क्यों उसको उसमें शामिल किया गया जब उसके वोट की कोई वैल्यू नहीं है? जब सरकार के ही 2 लोगों को, अ, ये शक्ति है, बहुमत की शक्ति है, तो फिर तीसरा आदमी चाहकर भी कुछ नहीं कर पाएगा। इसी वजह से विपक्ष कह रहा है कि लोकतंत्र के लिए ये खतरा है। इस बिल के बाद सरकार जिसे चाहेगी उससे Election commission में भर देगी और वो ना सिर्फ चुनाव में भेदभाव करेगा बल्कि चुनाव आयोग की निष्पक्षता भी इससे खत्म हो जाएगी।
जब देश में राजाओं का दौर था तब एक राजा दूसरे राजा के राज्य को कब्जा करने के लिए उसके सिंहासन और उसके खजाने पर कब्जा कर लेता था। लेकिन अब लोकतंत्र है, उस तरह का राजतंत्र नहीं चल रहा। यहाँ सत्ता के सिंहासन के साथ साथ Election commission, सूचना आयोग, ईडी, सीबीआई, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जैसे स्वतंत्र संस्थानों पर भी कब्जा करना पड़ता है। तभी कह सकते हैं कि लोकतंत्र के जरिए कैसे तानाशाही बनाई जाए। आरएसएस वालों ने जैसे छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कठपुतली सीएम बनाए हैं, वैसे ही शायद बीजेपी अब कठपुतली चुनाव आयुक्त बनाने की सोच रही है। वैसे इसमें कोई नई बात तो नहीं है, क्योंकि ऐसे सभी संस्थानों में जो नियुक्तियां होती रही हैं वो अक्सर राजनीति से ही प्रेरित होती है और सरकारें अपने चहेते आदमी को ही कुर्सियों पर बैठाती रही हैं, यानी जिसकी सरकार उसने अपने मनपसंद आदमी को इन कुर्सियों पर बिठा दिया। जनता को लगता है कि मामला स्वतंत्र है, लेकिन असल में अंदर ही अंदर स्वामी भक्ति चलती रहती है। ऐसे बहुत से अफसर हुए हैं जिन पर बेहद गंभीर आरोप लगे हैं कि वो सरकार के पक्ष में काम करते हैं, लेकिन अब सरकार जब सारी शक्तियां खुद ही अपने हाथ में ले लेगी तो फिर भला क्या होगा, ये एक चिंता की बात है। तो क्या चुनाव आयुक्त की नियुक्ति में चीफ जस्टिस का दखल देना उचित है? ये सवाल भी बेहद जरूरी है। आप सब जानते हैं कि भारत का संविधान विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के तीन रूपों में शक्तियों को अलग-अलग बांट देता है कि किसका क्या काम है। सबको बताया गया है कि उनका काम क्या है और सबको अपनी हद में रहकर ही काम करना होता है। संविधान ने इसकी व्यवस्था की है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया अक्सर चेक एंड बैलेंस के नाम पर जुडिशियल एक्टिविज्म करता है और कार्यपालिका, विधानपालिका उनके क्षेत्र में हस्तक्षेप करता है, यानी उनके एरिया में घुस जाता है और बताता है कि कैसे काम करना है, क्या कानून सही है, क्या गलत है, ये उसके अधिकार क्षेत्र में घुस जाता है। देश में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति करने वाले कॉलेजियम सिस्टम पर भी भाई भतीजावाद, भ्रष्टाचार और जातिवाद करने के गंभीर आरोप लगते रहे हैं। आप देखें, खुद राष्ट्रपति जो हैं हमारी द्रौपदी मुर्मू, उन्होंने भी इसका जिक्र किया है। ऐसे में कुछ लोग कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस को कोई नैतिक अधिकार नहीं है, ना ही कोई संवैधानिक अधिकार है कि वो चुनाव आयुक्त के सिलेक्शन पैनल में जबरदस्ती घुस जाएं। इसलिए कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट के पुराने फैसले का विरोध कर रहे थे। लोगों को ये लग रहा था कि जब वो अपने यहाँ पर जो है डाइवर्सिटी लागू नहीं कर पा रहे, S C S T O B C के जज नहीं बना पा रहे, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, बहुत सारे केस वहाँ पेंडिंग है, तो फिर वो कभी सूचना आयुक्त को तो कभी चुनाव आयुक्त को सिलेक्शन करने का जो पैनल है उसमें घुस रहा है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर भी सवाल उठ रहे थे। ये गलत है क्योंकि भारत में कानून या नियम बनाने के मामले में देश की संसद ही सबसे सुप्रीम है, क्योंकि संविधान ने संसद को ही अधिकार दिया है, वो जो जैसा चाहे वैसा कानून बना सकती है। और फिलहाल संसद में प्राइम मिनिस्टर Modi का एक छत्र राज चल रहा है, ना कोई बोलने वाला है, ना कोई टोकने वाला है। जो कोई बोलेगा, जो कोई टोकेगा तो फिर सीबीआई, ईडी और तमाम एजेंसी उसके पीछे पड़ जाएंगी। इसलिए जो मन होता है वो करते हैं। तो क्या चुनाव आयोग पर अब सरकारी नियंत्रण हो जाएगा? इस सवाल का जवाब तलाशने के लिए हमें फिर से संविधान सभा की बहस की ओर लौटना चाहिए। हमें इतिहास में देखना चाहिए कि जब ये देश बन रहा था, संविधान बन रहा था, उस समय हमारे राष्ट्र निर्माताओं के मन में किस तरह के सवाल चल रहे थे, क्या बातें चल रही थी।
15 जून उन्नीस सौ उनचास को चुनाव आयोग की स्थापना के लिए संविधान सभा में अनुच्छेद दो सौ नवासी का मसौदा पेश करते हुए डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था, किसी भी प्रकार की असहमति के बिना विधायी निकायों के चुनावों की शुद्धता और स्वतंत्रता के हित में यह अत्यंत महत्वपूर्ण था कि उन्हें उस समय की कार्यपालिका के किसी भी प्रकार के हस्तक्षेप से मुक्त किया जाना चाहिए। ये बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के शब्द हैं। यानी संविधान निर्माता डॉक्टर अंबेडकर समेत संविधान सभा के सभी सदस्य इस बात पर एकमत थे कि चुनाव आयोग एकदम निष्पक्ष और स्वतंत्र संस्था होनी चाहिए, क्योंकि election commission देश में चुनाव कराएगा और निष्पक्ष चुनाव ही लोकतंत्र में जनता के शासन की गारंटी है कि जनता के द्वारा जनता के लिए जनता का शासन, उसकी गारंटी क्या है, वो है निष्पक्ष चुनाव होना। इनफैक्ट बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने यह भी बताया था कि संविधान सभा की जो मौलिक अधिकार समिति है उसने तो चुनाव को मौलिक अधिकारों में शामिल करने की सिफारिश भी की थी, ताकि चुनाव जैसी जो बेहद ज़रूरी प्रक्रिया है वो किसी भी सरकारी या बाहरी दबाव से मुक्त रह सके। यानी वो उस समय ये बात हुई थी कि इनको मौलिक अधिकारों में शामिल कर लेना चाहिए। तब उन्होंने कहा था, चुनावों की स्वतंत्रता और विधानमंडलों के चुनावों में कार्यपालिका के किसी भी हस्तक्षेप से बचने को एक मौलिक अधिकार माना जाना चाहिए और मौलिक अधिकारों से संबंधित अध्याय में इसका प्रावधान किया जाना चाहिए। यानी संविधान निर्माता मान रहे थे कि चुनाव इतना जरूरी सब्जेक्ट है कि इसे फंडामेंटल राइट्स में शामिल किया जाए। तब संविधान सभा के सदस्य प्रोफेसर शिब्बन लाल सक्सेना ने 15 जून उन्नीस सौ उनचास को इस विषय पर बोलते हुए संविधान सभा में कहा था, यह बहुत संभव है कि सत्ता में कोई पार्टी जो अगला चुनाव जीतना चाहती है वो पार्टी के किसी कट्टर व्यक्ति को मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त कर सकती है। प्रोफेसर शिब्बन लाल सक्सेना ने जो डर जाहिर किया था वो आने वाले दिनों में सच साबित भी हो सकता है। Election commission पर लगभग देश की हर पार्टी और हर नेता गंभीर आरोप लगा चुका है। 2022 में कर्नाटक में वोटर लिस्ट का डेटा लीक हुआ था, तब कांग्रेस ने चुनाव आयोग पर गंभीर आरोप लगाए थे कि बीजेपी के साथ मिलकर वोटर लिस्ट का डेटा ही जो है लीक कर दिया, जिससे वो वोटर्स को प्रभावित कर सके। 2019 के लोकसभा चुनाव में आपको याद होगा, बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने कहा था कि election commission Modi को चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन करने दे रहा है, उन्हें खुली छूट दे रही है और वो वोट डाल के कमल का फूल सबको दिखाते घूम रहे हैं। आरजेडी अध्यक्ष लालू यादव, टीएमसी अध्यक्ष ममता बनर्जी, आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल, डीएमके चीफ एमके स्टालिन, लगभग हर नेता और पार्टी चुनाव आयोग पर संगीन आरोप लगा चुकी है। जब बीजेपी विपक्ष में थी या जहां पर वो विपक्ष में होती है तब भी बीजेपी चुनाव आयोग पर भेदभाव करने का आरोप लगाती रही है। यानी ऐसी कोई पार्टी नहीं है जिसने चुनाव आयोग पर गंभीर आरोप नहीं लगाए हैं। खासकर ईवीएम को लेकर तो हर पार्टी ये कह चुकी है कि ये भरोसे के लायक नहीं है, चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो, कोई भी पार्टी हो, हर पार्टी ईवीएम के खिलाफ बोल चुकी है, बयान दे चुकी है। चुनाव में अक्सर ईवीएम में गड़बड़ी के आरोप लगते हैं और कहा जाता है कि उसमें जो है मैनिपुलेशन हुआ है, टेम्परिंग हुई है, लेकिन चुनाव आयोग के कान पर जू तक नहीं रेंगती, कोई उस पर कार्रवाई नहीं होती है। कहने का मतलब यह है कि पहले से ही बदनाम चुनाव आयोग अब और ज़्यादा बदनाम होने वाला है। जनता और नेताओं के दिल में पहले से ही चुनाव आयोग को लेकर भरोसा कम हुआ है और नए कानून के बाद उसकी निष्पक्षता पर और ज़्यादा सवाल उठेंगे। जनता का भरोसा कम होगा। खासकर कुछ बीजेपी और आरएसएस वाले जिस तरह से खुलेआम भारत का नया संविधान बनाने और भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने का ऐलान करते हैं, उससे ये अंदेशा और बढ़ जाएगा कि कहीं देश के सारे संवैधानिक संस्थानों पर अपने लोगों को बैठाकर संघ आने वाले दिनों में कोई बड़ा खेल तो नहीं करने वाला है। ये साजिश, ये शंका भी उभर कर आती है। हरियाणवी में कहावत है, जिसके खाए टीकड़े उसके गाए गीतड़े, यानी आप जिसकी रोटी खाते हैं उसी के गीत गाते हैं। कठपुतली अपने मन से कुछ नहीं करती, वो वही करती है जिसके हाथ में उसकी डोर होती है, जैसा वो चाहता है, जैसा नाच नचाना चाहता है वैसे ही कठपुतली नाचती है, काम करती है। Election commission की डोर जिसके हाथ में होगी वो वैसा ही तमाशा दिखा सकता है। इस बेहद ज़रूरी मसले पर आपका क्या कहना है, क्योंकि बहुत ज़रूरी मसला है देश में। अगर चुनाव निष्पक्ष नहीं होंगे तो देश का फिर क्या मतलब रह जाएगा, क्या फिर देश के लोकतंत्र और राजनीति संविधान के मायने रह जाएंगे। इस अहम विषय पर जो हमने आपको बातें बताई हैं उस पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर लिखें। आपसे अपील है वीडियो को शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इस जानकारी को आ, समझ सकें, उनको भी समझ आए कि देश में चल क्या रहा है। आपसे अपील है कि वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारा काम पसंद है तो आप हमारी मदद भी ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया साथियों, अगले वीडियो में मुलाकात होगी। साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और न्यूज़ बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news Beak foundation, account number है 023588700000640, IFSC code है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें, टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।